आज की अभिष्वानी है, 20 नवंबर 2005 की एड़ इंडिया है, समय की समीपता प्रमान, प्रेम को हद के बंधनों से मुस्त करो, संपन्न बनों और समान बनों, आज चारों और के संपून समान बच्चों को देख रहे हैं, के समान बच्चों को देख रहे हैं, बाप दादा समान जिनों ने स्टेज धारण की हुई है, उन बच्चों को देख रहे हैं, समान बच्चे ही बाप के दिल में समाई हुए हैं, समान बच्चों की विशेषता है, वो सदा निर्विग्न, निर्विकल्प, निर्मान और निर्मलों ये। ऐसी आत्में सदा स्वसंत होती हैं, इसी भी प्रकार के हद के बंधन में बंधाय मान नहीं होती। कौन से बंधन में? अद के बंधन और बे अद के बंधन, अद के बंधन माना क्या? अत्मना दे और दे के संबंध जो भी है, इस दुनिया के जो भी बंधन है उनमें बंध है मान नहीं होती। दे का सबसे बड़ा बंधन कौन से है? तो अपने आपसे पूछो, ऐसी बेहदिकी स्वतंत्र आत्मा बने है, सबसे पहली स्वतंत्र का है देवांसे स्वतंत्र। जब चाहे दे का अधार ले और जब चाहे दे सेन्यार्य हो जाए। दे की आकर्षण में नहीं आवे। दूसरी बात वतंत्र आत्मा कोई भी पुराने सुभाव और संस्कार के बंधन में नहीं होगी। पुराने सुभाव और संस्कार के मुक्त होगी। साथ साथ किसी भी देजारी आत्मा के संबंद संपर्क में आकर्षित नहीं होगी। संपर्क में आवेगी। संबंद में आवेगी। लेकिन फिर भी आकर्षित नहीं होगी। संबंध संपर्क में आते न्यारे और त्यारे होंगे। तो अपने आपको चेक करो। कोई भी छोती सी करमेंद्रियां बंदन में तो नहीं बांधती ने। बड़ी करमेंद्री कौन सी है। आख। आख का संग करते हैं। तो जो कीज आख से देखी जाती है वो याद आती है। कभे याद आती है। और कभे याद नहीं आती है। अटेक्मेंट पूर्वक लगाव पूर्वक देखा जाता है तो याद आती है। और डिटेच होके देखा जाता है तो याद नहीं आती है। तो अपना स्वमान याद करो। मास्टर सरसक्तिवान त्रिकालदर्शी इत्रनेत्री। स्वदर्शन चक्डारी। उस स्वमान के आधार पर क्या सरसक्तिवान के बच्चे को कोई करिमिंद्री आतशित कर सकती है। क्योंकि समय की समीपता को देखते अपने को देखो। सेकिंड में सर्वबंदनों से मुक्तो हो सकते हो। कोई भी ऐसा बंदन रहा हुआ तो नहीं है। क्योंकि लास्ट पेपर में नंबर वन होने का प्रिशक्ष प्रमान है। सेकिंड में जहां जैसे मन गुद्धी को लगाना चाहो। वहां सेकिंड में मन गुद्धी सेट हो जाए। हल चल में नहीं आवे। जैसे सूल शरीर द्वारा जहां जाना चाहते हो जा सकते हो न। ऐसे ही, उस जी द्वारा जिस स्थिती में स्थित होना चाहो, उस स्थिती में स्थित हो सकते हो. जैसे साइंस द्वारा लाइट आओस माइट आओस होता है. तो सेकेंड में स्थित चाहन करने से लाइट आओस चार और लाइट देने लगता है. माइट देने लगता है. ऐसे आप इस मती के संकल्प का स्थित चाहन करने से लाइट आओस माइट आओस होके आत्माओं को लाइट और माइट दे सकते हो. एट सेकंड का आडर हो असरीरी बन जाओ तु बन जाएंगे न कि असरीरी बनने में युद्धत नहीं पड़ेगी ये अभ्यास बहुत काल कांत में सहयोगी बनेगा अगर बहुत काल का अभ्यास नहीं होगा तो इस समय असरीरी बनना इसमें मेहनत करनी पड़ेगी ये बाप दादा ये ही इसारा देते हैं इस अभ्यास को सारे दिन में कर्म करते हुए भी अभ्यास को बढ़ाते रहूँ कौनसा अभ्यास असरीरी बनने का इसके लिए मन के कंट्रोलिंग पावर की आवस्यक्ता है अगर मन कंट्रोल में आ गया तो कोई भी कर्मेंद्रिय वर्षी भूत नहीं कर सकते हैं ये बक्ति मार्ग में दस इंद्रियों के ऊपर सबसे प्रमुकेंद्रिय कौनसी मने गई मन उन्होंने मन को एक अलग से इंद्रिय ही माल लिए बास्तम में तो ये आत्मा की शक्ती है प्रमुक शक्ती है मन कंट्रोल से बाहर हो जाता है उस तमो प्रधान कल्यूग बरसता है और मन जब पूरा कंट्रोल में हो जाता है तो सत्तो प्रधान सत्यूग बरसता है बक्ती मार्ग में कहा हुआ है मन के हारे हार और मन के जीते जी अभी सर्व आत्माओं को आपके द्वारा शक्ती का बरदान चाहिए आत्माओं की आप मास्टर सक्षक्तिवान आत्माओं के प्रती यही शुविच्छा है कि बिना मेहनत के बरदान द्वारा रस्ती द्वारा वायव्रेशन द्वारा हमें मुक्स करो अब हमारे में इतनी पावर नहीं है आपे रीतरत परोई अभी साब मेहनत करके ठाक गए है आप सब तो मेहनत से मुक्स हो गए हो ना ना फिर भी लगा हुआ मुक्स हो गए हो ना कि अभी भी मेहनत करनी पड़ती है सुनाया था मेहनत से मुक्स होने का सहज साधन है दिल से बाप के असीशने ही बन जान आप ब्राह्मन आत्माओं का जन्म का वाइदा है वो वाइदा याद है जब आपने अपना बनाया ब्राह्मन जीवन दी तो ब्राह्मन जीवन का आप सबका वाइदा क्या है याद है प्राह्मन जीवन दा वाइदा ही मुख्य वाइदा भूल गया एक बाप और कोई तो वाइदा याद है ना याद है कोई ने जवाब नहीं दिया होगा तो बार बार पूछा एक बार पूछा आप सबका वाइदा क्या है जल्दी जवाब आता हो तो तुरंत दे देते हैं एक बाप दूसरा ना कोई ये वाइदा याद है कांद तो हिला हो अच्छा हाथ दिलाए रही याद है पस्ता या कभी कभी भूल जाता है देखो प्रेश जनम तो भूलने वाले बने अब ये एक जनम में स्वर्थी स्वरू को बने हो तो बाप बच्चों से पूछ रहे हैं बच्चिपन का वाइदा याद है करने वाला भी है हम्मा गाँ गई एक ही पढ़ाने वाला भी है हमेशा की बात नहीं बोली अब की बोली वतमन समय की बात बोली एक ही पढ़ाने वाला भी है और पालना करने वाला भी है सब बातों में एक ही एक है चाहिए परिवार भी है इस वर यह परिवार लेकिन परिवार भी एक बात का है अलग-अलग बात का परिवार नहीं है एक ही परिवार परिवार में भी एक दो में आत्मी किसने है आत्मी किसने है तो बातादार याज दिलाए रही है जनम जनम के वायदे तीस ग्यारह दो हजार पांट की जनम विक्तवानी का दूसर रही है और क्या वायदा किया सभीने बड़े ओमंगुत्सा से बात के आगे दिल से का सब कुछ आपका है दन मन धन सब आपका है तो दिवी की बापकी अमानत के रूप में बापने काहि में लगाने के लिए दिया है आपने तो बापको दे दिया क्या दे दिया दन मन धन तीनों ही दे दिया तो दे भी है ना या कभी-कभी थोड़ा-थोड़ा बापस ले लेते हो बापस लेते हो तो अमानत में खयानत हो जाती है बक्ति मार्ग में भी अमानत में खयानत करना बहुत बड़ा पाप माना जाता है कोई बच्चे कहते हैं रूरियान करते हैं ना तो कहते हैं मेरा मन परेशान रहता है मैरे मन से बहुत परेशान दुखी हूँ अरे, मेरा मन कहां से आया, धन, मन, धन, सब तेरा हो गया, तो मेरा कहां से आ गया, जब मेरे को तेरे मेरा पड़ किया, तो मेरा मन कहां से आ गया, आप सबी तो भिन कोड़ी बाक्षा हो गये हो, अबी आपका कुछ नहीं रहा, बिन कोड़ी हो गये हो, लेकिन बाक्षा हो गये हो, क्यों, बापका खजाना, वो आपका खजाना हो गया, तो बाक्षा हो गये न, बापका खजाना क्या है, परमात्म खजाना, वो बच्यों का खजाना, तो बाप दादा वाय दे आज दिलाए रही है, तेरे मेरा नहीं करो, बाप कहते हैं, जब बाप ने आप सबको परमात्म खजानों से माला माल कर दिया, और आपकी सारी जिम्मेवारी बाप ने ले ली, इन संत्रों में, आप मुझे याद करो, तो सर्व प्राप्ती के अधिकारी हो ही, तिर्फ क्या करो? याद करो, और आपने कहा हम आपके हैं, आप हमारे हो, यह वायदा है ना, तो बाप कहते हैं, खजाने को, सब प्रकार के खजानों को सदा स्वप्रती और सर्वात्मों के प्रतिकारी में लगाऊ, इतना कारी में लगाएंगे, उतने ही यह सब्रकार के खजाने बढ़ते जावेंगे, सर्वशक्तियों का कहजाना तो यह कारी में लगाऊ, फिर्फों बुद्धी में नालेज नहीं रखो, मैं सर्वशक्तिवान हो, लेकिन सर्वशक्तियों को समय प्रमाना कारी में लगाऊ, और सेवा में लगाऊ, बेवा में लगाएंगे तो खुशी बरती रहेगी बाप दादा में मेजार्टी बच्चों के पोता मेल में देखा है दो सक्तियां अगर सदा याद रहें और कारी में समय पर लगाओ तो सदा ही निर्विगन रहेंगे विगन की ताकत नहीं है आप के आगे आने की यह बाप की गारंटी है ऐसे तो सब सक्तियां चाहिए लेकिन मेजार्टी देखा गया है कि सहल सक्ति और रियालाइजेसम की सक्ति रियालाइजेसम करते भी हो लेकिन उसको प्रैक्टिकल स्वरूप में लाने में अटेंशन कम हो जाता है इसलिए जिस समय रियालाइज करते हो वो समय चलन और अच्छे है आप अदर जाता है बहुत उमंगा और उप्सा में आते हो कि हां रियालाइज लेकिन फिर भी बाद में क्या हो जाता है अनुगरी तो सभी है तो देखो क्या हो जाता है उसको हर समय स्वरूप मेलाना उसकी कमी हो जाती है क्योंकि यहां स्वरूप बनना है तो बुद्धी से जानना अलग चीज़ लेकिन उसको स्वरूप मेलाना इस बात की अभी आवश्चिक है कभी-कभी बाप दादा को कोल-कोल बच्चों पर रहम भी आता है बाप समझते हैं बच्चे से मेनत नहीं होती है तो बच्चे के बजा है बाब भी कर लेए लेकिन ड्रामा का राज है क्या राज है जो करेगा तो पावेगा नहीं करेगा तो नहीं पावेगा अगर बाप को रहम आ जाता है और बाप करेगा तो कौन पावेगार बाप पावेगा? बाप पावेगा써 ‌ज है सुपृम्ह जोती विन्दु है वो कैसे पावेगा? अरे बाप का भी कोई स्वरूप है तो जिसमें प्रवेश करके वो सुप्रिन सोल पार्ट बजाए रहा है उसको प्राप्ती हो जावेगी और बच्चे गाटे में आ जावेंगी तो क्या करना है अपनी गोट तो नसा चड़िए अभी तो नहीं मिल पाया प्रेशस जनम की और 21 जनम की प्राप्ती कब करनी है लुकत दुनिया में भी कोई-कोई होते है ऐसे ही सोते है इसलिए ड्रामा का राज है जो करेगा तो पाएगा इसलिए बाप दादा सहयोग जरूर देता है लेकिन करना फिर भी बच्चों को परता है बाप दादा ने देखा है बच्चे संकर्फ बहुत अच्छे अच्छे करती है अमरत बेले बाप दादा के पास अच्छे अच्छे संकर्फों की बहुत बड़ी बड़ी मालाएं आती है बाबा हम यह करेंगे हम वो करेंगे ऐसे करेंगे बाप दादा भी बच्चों के रूर्यान सुन करके खुश हो जाते है अउकल्प तो बहुत अच्छी अच्छे करते है करने में कम्ज़ोर कियों बन जाते हो इसका कार्ण देखा गया ब्राम्मन परिवार में संगठन का वायो मंदल होता कहां कहां वायो मंदल कमजोर भी होता है और उसका असर जल्दी पड़ जाता है फिरुनों की भाषा बताएं क्या होती है जिनके उपर वायो मंदल का असर पड़ जाता है उनकी भाषा बड़ी मीची होती है भाषा होती है ये तो चलता ही है ये तो होता ही है ऐसे समय पर फिर क्या संकल्प करना चाहिए ये होता है ये चलता है ये सब बातें अल्वेल अपन लाती है लेकिन उस समय इस भाषा को परिवर्चन कर दो परिवर्चन करो कि बाप ता फर्वान क्या है और बाप की पसंद ही क्या है बाप किस बाप को पसंद करता है जो मेरी बाचा है वो अब बाप ने बोली है क्या और किया है क्या आगर इस तरह बाप याद आ गया तो अल्वेल अपन समात्त हो गया और समझो हो मंग उस्साहा आजाएगा अल्वेल अपन भी करी प्रकार काता है आप लोग आपस में क्लास करना लिस्ट निकालना एक होता है साधान अल्वेल अपन और एक होता है रायल अल्वेल अपन तो अल्वेल अपन दरता नहीं लाने देताने और दरता सफंता का साधन है दरता नहीं होती है तो सफंता नहीं मिलती है इसलिए संकल्प तक रह जाता है लेकिन स्वरूप में नहीं आता है तो आज क्या सुना वायदे याद कराई है ना बच्चे वायदे इतने अच्छे अच्छे करते हैं और बाप दादा भी खुश हो जाते हैं बच्चेयों के वायदे सुन-सुन करके लेकिन जितने वायदे करते हो न उतना फायदा नहीं उठाते हो तो बाप दादा यही चाहते है और यही पूछते है जनते हो बाप दादा क्या चाहते है उनसे बाप दादा यही चाहते है कि समय से पहले ता वैवरेडी बन जाओ समय आपका कहीं मास्टर न बन जावे मास्टर बनेगा वो चैतन्य होगा यह समय की तरह जड़ होगा केतन होगा जड़ होगा समय मने काल काल में भी महा काल विख्यात है तो समय आपका मास्टर नहीं बने समय के मास्टर आप हो इसलिए बाप दादा चाहता है कि समय के पहले समपन बन विश्व की स्टेज पर बाप के साथ साथ आप बच्चे भी प्रतक्च होगा क्योंकि बाप आकेला प्रतक्च नहीं होता है जो नहीं नहीं बच्चे आए हैं मिलने के लिए वो हाथ उठाओ बड़ा हाथ उठाओ लंबा अच्छा बाप दादा नहीं नहीं बच्चों को देख करके बहुत खुश होते हैं कि भागवान बच्चे अपना भागी लेने के लिए पहुँच गए हैं इसलिए मुबारक हो अभी जो भी नहीं नहीं बच्चे आए हैं उनमें से देखेंगे कमाल कौन करके दिखाते हैं बले आए उनमें से देखेंगे कमाल कौन करके दिखाते हैं बले आए पीछे आए हैं लेकिन आगे जाकर के दिखाओ क्योंकि बाप दादा के पास तो सारी रिजल्ट पहुँच जाती है अच्छा स्रीवा कटर्न दिल्ली और आग्रा अच्छा दिल्ली वाले आथ उठाओ बहुत अच्छा किया है चांस लिया है पीचस्ट भी बहुत आई है अच्छा है टीचस को देख करके बाप दादा खुश होते हैं क्यों खुश होते हैं बाप की गज़ी के अधिकारी बने हो क्यों की टीचस्ट? है? दिल्ली की टीचस के लिए बोला बाप की गज़ी के अधिकारी बने हो तो बाप अदादा टीचस को सदा भाई कहते हैं बाप समान से वाधारी बने और प्रविट्ती में रहने वाले जो भी आए हैं कुमारियां भी आए हैं कुमार भी आए हैं अभी जैली में कोई नवींता करके दिखाओ एडवांस पार्टी की शुरुआत में भी शुरुआत किसने की? दिल्ली ने की? अभी दिल्ली वालों कौंत भी करना है? मेगा प्रोग्राम में हो गए ये कोई नवींता नहीं हुई कांस्प्रेंस भी बहुत हो गई ये भी कोई नवींता नहीं हुई वरगों के प्रोग्राम से भी बहुत हो गए लेकिन अभी नवींता क्या करनी है? कोई नया प्लेन बनाया है दिल्ली वालोंने? बनाया है? या बना रहे हैं? बाप दादा के पास वरगों की सेवा की रिपोर्ट आती है लेकिन हर एक वरग ने जो इतना वर्ष सेवा की है उसमें फास्त सीव्र पुरुशाती घुरुप कितने निकले? हर वर के वह नहीं लाये? गुल्दस्ता नहीं लाया है अबी? चलो! बड़ी माला को छोडो! कौनसी बड़ी माला? गुल्दस्ता नहीं होते हैं लेकिन आज तो हो सकते हैं हर एक वर के कोई ऐसे अग्जेम्पल चाहिए तो माइक भी हो और माइक भी हो और माइक भी हो? इनकान वो सुन करके और उमें भी उमंगूत सहा जाए पाप दाला तो हर बरक का चाहते हैं चाहते हैं? ऐसे एक्जेम्पल जो माइक भी हो और लाइट हाउस भी हो जिसको बोलने वाली न हो? हर बरक से चाहते हैं वो ग्रूप वर्ड में सेवा योगी बन जाए हर बरक से जो ग्रूप निकलेंगे ऐसे माइक और माइट वो सारे विश्व में सेवा करने योगी बनेंगे तो वो कितने होंगे टोटल? उनकी टोटल आब आजी कितनी हुई? अरे एक्जेम्पल ग्रूप की बात हो, ग्रूप में से जो एक्जेम्पल निकलेंगे उनकी बात हो रही है अरे एक ग्रूप से एक्सवाट तो बाव्त दादा हर वर्क का चाहता है जो गुर्प वर्ल्ड में सेव आयोगी बन जावी. अच्छा है. दिल्ली वाले दिल्ली को राज़ानी बनाना है. तो पहले दिल्ली में ऐसा वायमंडल पैदा जरो. दिल्ली का आवाज चार ओर सहजी फैलता है. ये बात तो है ही. अच्छा किया है ने. चांस लिया है. आदा क्लास तो दिल्ली का दिखाई दे रहा है. अभी नवींता दूसरे बारी कोई नवींता लेकर किया ना. तो दिल्ली कोई नहीं कह रहे है. कोई भी जौन, कोई नया फ्लेन बना के आए, उनको बाप दादा एक्षा इसने शक्ति वा बरदान देंगे. जो कर रहे हैं, वो तो कर रहे हैं. लेकिन कोई नया फ्लेन हो. ये यात्रा निकालना, ये फारम बराना, ये तो बहुत हो चुका. अभी कोई नया फ्लेन बनाओ. सोचो, दिल्ली को नंबर वन होना चाहिए. क्योंकि दिल्ली के उपर सब की नज़ा है. और देखो, ब्रामा अनुसार सेवा का आधिस्थान दिल्ली रहा है. बेसिक में भी आधिस्थान कौँसा रहा? दिल्ली. कौँसा सेवा के उपर खुला? कमला नगर. और एडवांस में भी? ये वा का आधिस्थान कौँसा रहा? दिल्ली. और दिल्ली में भी? ये ये चैतने सेंटर है, ये जड़ सेंटर है. चैतने तो कौँसा सेंटर रहा? कमला नगर. चाहिए जमुना का किनारा ही था? लेकिन आरम वो तो हुआ ना? जमुना किनारे पर राजी करना है. तो जमुना किनारे पर ही सेवा आरम्भकी. एडवांस की भी सेवा? जमुना किनारे से आरम्भकी. और बेसिक की भी सेवा? पाउन त्रेपन चाउवन. इस तीन चार वर्ष जमुना के कंठे पर घाट बने हुए थे. रहने के भी कोई खास जगे नहीं थी. ऐसी जगे दाजियोंने बैट करके सेवा? बेसिक में भी किसी है. तो जमुना किनारे पर ही सेवा आरम्भकी? अभी इसमें भी भी नम्मर लेलो. हैं? अच्छे-च्छे हैं. कहां? बिल्ली में. बिल्ली में भी कहां? जमुना की कंठे पर. नया प्लेन बनाने वाले हैं. बाक दाजा देखते हैं कि हैं? देखे हैं? क्या देख रहे हैं? कि जमुना की कंठे पर नया प्लेन बनाने वाले हैं? मौजूद है. तो मुबारक हो दिल्ली वालों को. जो आदि में? तो अंत में. लेके नया प्लेन लगाएंगे? तो पतम को ना मुबारक बनाने. कोई ने कहा 950 यू थाए हैं. अच्छा. बड़ा ग्रूप आया है. बाक दाजा ने समाचार को सुना. यात्रा का फ्लेन बनाए रहे हैं. और अभी क्या बोला? यात्रा निकालना, फारम भराना, कांट्पेंस करना, मेगा प्रोग्राम करना ये तो बहुत हो चुका. मेरी भी सुनाने वाले यान आकसित कराए रहे बाप दादत. कहां? नौ सो पचास यू उठाए है. काई के लिए? यात्रा निकालने के लिए. तो दुनिया में होता है, कोई? बक्तिमारग वाले अपनाते हैं. यात्रा का प्रेंड के यूठ कितने हैं. लेकिन बाप दादा ये चाहते हैं, कि जो भी सब जोन है, जहाँ कहाँ जोन है और सारे प्रामण परिवार की यूथ कितने है और क्या-क्या उन्हों में परिवर्तन आया है, वो प्रैक्टिकल नाम, इस्थान और परिवर्तन और उनका प्रैक्टिकल लिखत हो जो गौबर्मेंट को दिखाया गए, गॉर्मेंट तो खुद यूथ को बुलाएगी लेकिन पहले क्यारों और के यूथ के नाम इस्थान और परिवर्टन साथ में लंबा चोड़ा जाए परिवर्टन का बुक नाम इस्थान का बुक हो यो उनों को दिखाया जाए फिर वहाँ यूथ को आते ही निमंतर देंगे तो ऐसा फ्लैन बनाओ अभी कितने आए हैं उन्हें का नौतों पचाथ तो ये भी थोड़े हैं ना हज्यारों के करीब यूथ कोंगे उनका एक बुक बनाओ अच्छा परिवर्तन सहे तुबक हो क्योंकि लोग सिर्फ यह नहीं देखते कि परिवर्तन क्या हुआ उसमें परिपक्कुता भी हो परिवर्तन में परिपक्कु है तेरे भी बाप दादा ने देखा है कि यूथ बर्गर कुछ नो कुछ तार ही करता रहता है अटेंशन है सेवा का इसलिए परिवर्तन करके दिखाओ ट्रेनिंग की है ना ये सब ट्रेनिंग में आई है ना तो ट्रेनिंग को प्रैक्टिकल में रिजल्ट में दिखाना है सारा परिवार आपको मुबारक देगा अच्छा डबल विजेशी होती अच्छा है डबल विजेशी स्वापर और सेवापर अटेंशन अच्छी दे रहे है लेकिन सेविश में एक मात्रा लगाने है और अंडरलाइन करने है यो परिवर्तन का संकन्प लेते हो और अच्छा उमंग उच्छा हिम्मत से लेते हो सिर्फर इसको अंडरलाइन करते जाओ ये परिवर्तन करना ही है बदलना ही है और स्वयम को बदल करके फिर भी सुको बदलना ही ये दरता की अंडरलाइन बार-बार करते जाओ बाकी बाक दादा कुछ है ब्रदी भी कर रहे हैं और सेवा और स्वयके उपर अटेंशन भी है लेकिन अब भी पूरा अटेंशन नहीं गया है अटेंशन है लेकिन थोड़ा-повड़ा बीच-बीच में टेंशन भी आता है तो वो थोड़ा टेंशन भी समात करना है बाकी हिम्मत अथी है हिम्मत की मुबारक अभी जोवी बैसे है बाप सहित आपके हिम्मत की मुबारत दे रहे अच्छा आप तो यहां बैठे हो लेकिन बाप दादा को दूर बैठे बहुत बच्चों का याद्ट्या मिले और बाप दादा एक-एक बच्चे को नेनों में समाते हुए बहुत बहुत दिली की जुआई दे रहे चाए भारत से हों, चाए विदेश से हों बहुत बच्चों की यादा रहे पत्र आते हैं, इमेल आते हैं और साब बाबा के पास पहुच गए अच्छा बाप दादा एक सेकेंड में आशादी भव की डिल देखना चाहते अगर अंत में पास होना है तो ये डिल बहुत आवश्य देखना इसलिए अभी इतने बड़े संगठन में बैठे एक सेकेंड में देवान से परे इस्थित हो जाओ अपनी स्वैस्थिती में इस्थित हो जाओ एसे आकसित हो जाओ जो कोई भी आकसित न करे बाप दादा ने दिल कराए अच्छा आप तो यहाँ बैठे हो लेकिन भाप दादा दादाकाल के लिए एक सेकेंड में अशरीरी भव की दिल देखना चाहते हैं अगर अंत में पास होना है तो यह दिल का अभ्यास अभी सी करना है अच्छा चार ओर के तीव्र पुर्शार्ती बच्चों को नदा स्वपरिवर्तन और विश्वपरिवर्तन की सेवा में तक परिय रहने वाले विशेश आत्माऊ को नदा ब्रह्मा बाप समान्द कर्मयोगी कर्म की कर्मेंद्रियों की आकर्षन से मुक्त आत्माऊ को तदा दरता को हर संकल को, हर बोल, हर करम में स्वरूप में लाने वाले बाप के समीप और समान बच्चों को, बाप दादा का दिल की दुआएं और दिल का याद्प्याश्विकार, नमस्तुर। तंदुष्टो हो गई हो, अभी बीमारी गई, बीमारियां भी महारतियों से विदाई लेने के लिए आती हैं। क्या टाइटिल दिया। जाजी को टाइटिल क्या दिया। महारतियों महारतियों कोई दूसरे को बनाना है क्या। महारतियों क्या टाइटिल है। या महारतियों क्या टाइटिल है। अभी अंदर ही अंदर करमातित बनने का रिहसल कर रही है। जान की कह रही है, दाइटि तो बेशी कर बाग्सा है। माना ? रियाटिल करने की कोई दरकार ? नहीं है। तो दाडी की बाग्सा ही है या बाप दादा की बाग्सा ही है ? दादी ने तो काट दिया… इस रादी तो बेफिकर बाक्षा है, उसको उसकुरेयस्पल करने की दरकाल? नहीं है। इसको फिकर नहीं होती है। इसको पुरा पकार दढ़ता से निदुच्छे होता है। वो तो स्टेज्वज पड़ाकर के अपना काम सुरू करदेगा उसको रिहसल की दरकाल? है नहीं तो बाप दादा ने पूछा जान की दादी से अच्छा दादी तो बे भिखर बाक्सा है आप फिकर वाली है क्या आप बे भिखर दोनों ही पार्ट अच्छा बजाए रही है देखो सबसे बड़े ते बड़ा जिम्मेवारी का ताज पहनने वाली निमित तो बनी ना सबसे बड़े ते बड़ा जिम्मेवारी का ताज माना इससे बड़ा जिम्मेवारी का ताज और कोई होता नहीं किसा अधर को हमारी लक्षमी नैळे को इसे बड़ा जिम्मेवारी का ताजन नहीं मिलना है। यह मिलता है , तो समसे बड़े से बड़ा क्यों बताई जी यह ? यह तो नहीं कहा कि Basics क्यों आदार से बड़े से बड़ा थो फोटे छोटा होता है। बनीना मना पास्ट के बारे में रिजल्ट दे दिया कि बड़े ते बड़े जिम्मेवारी का ताज उमार का दादी ने और जान की दादी ने धारण किया है, करें गी नहीं. क्या बोला? बनीना. जिम्मेवारी का ताज पहलने वाली निमित तो बनीना. तो किसा अधार पर बोला? दुनिया में सबसे जास्ती पापुलेशन कौन-कौन से दर्म वालों की है? इसलाम धर्म वालों की और किस्यन धर्म वालों की. और उन दोनों धर्म वालों का बरतमान संग मेवु में प्रतिजुत्य करने वाली आत्में कौन-कौन है? आधार मूर्थ में मुखी आत्में कौन-कौन है? राधी प्रकाश मनी राधी और ज्यान की राधी. उस हाधार पर बोला है कि बड़ी ते बड़ी जिम्मेवारी का ताज पहनने वाली निमिच तो बनी न. ऐसे नहीं कि विश्व की जिम्मेवारी का ताज पहन लिया है. विश्व कल्यानकारी की जिम्मेवारी का ताज पहने तो फिर कोई पार्टी विशेच और ज्यक्ती विशेच को दुरू-दूर नहीं कर सकते. अगर दूर-दूर कहें, तो विश्व कल्याने कारी का टाइटिल नहीं में सकता, तो निमित तो बन गई न, ये साथ साथ ही हैं आपके, पूछ नहीं हैं, आप लोगों को देखके, उमंग उत्साहा आता है ना, इनको, ये जो आपके साथी साथ में बैठते हुए हैं, तह योग देने वाले, आपको देखकरके, इनको जी उमंग उत्साहा आता है, वो जो पूछा, अभी क्या-क्या देया करना है, बाबा ही कुछ प्रेण न दे दे, बाब दाजा ने सुनाया, कि हर वर्ट का बुल्दस्ता, जो माइक भी हो, और माइक भी हो, जिसको माइक और संपर्क वाला नहीं हो, संबन्द में भी नजीक हो, किसके संबन्द में नजीक हो, बाब दाजा के संबन्द में भी नजीक हो, ऐसा गुल्दस्ता निकालो, पिरुआ गुरुप निमित बनेगा सेवा करने के लिए, वो माइक भनेगा और आप माइक भनेगी, उनके जिगर से निकले बाबा, जब वो माइक भनेगे, तो उनके जिगर से निकले बाबा, तब प्रभाव पड़ेगा, माना अभी तक प्रभाव क्यों नहीं पड़ा है, क्यों पर मुखका माइक बोलता है बाबा, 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 लिकिन मुर्ली में तो व्याक्ष्य दिये है, बाबा किसको कहा जाता है, सातार और निराकार के मेल को ग्राण फादर बाबा कहा जाता है, तो जो बात प्रेक्टिकल में है ही नहीं, तो फिर मुख से बोली जा रही है, तो फिर जिगर से कैसी कहा जाए, तो उनके जिगर से निकले, तब प्रभाव करेगा, उन्हों को संबंद में नजीक लाओ। किनों को ? है ? वो जो गुर्प ऐसा निकले जो माईक भी हो संपर्क वाला ना हो लेकिन बाप दादा से संबंद जोडने वाला भी हो उन्हों को नजीक लाओ। कभी-कभी होता है ना तो नशा थोड़ा कम हो जाता है संबंद संपर्क में जहां भी आवें बहाँ संबंद और संपर्क रहे तो ठीक हो जाएए अच्छा प्रेकित में दिया है किसीने बोला और संबी का याद प्याद भी अच्छा ओव प्रेकित झाल अच्छा अच्छा